तो दोस्तों आज आप सभी के लिए एक ऐसा तरीका लेके आया हूं जिसकी मदद से आप लोग डेली बाइनेंस ऐप की मदद से भाई 15 से 20 डॉलर 15 मिनट के अंदर ही कमा लोगे। क्योंकि आज वाली स्ट्रेटेजी जो आपको बताने वाला हूं, अगर आप न्यू बंदे हो या फिर पहले से ही बाइनेंस के ऊपर भाई साहब काम कर चुके हो, अभी तक आप लोगों ने डॉलर्स का मुंह नहीं देखा, मतलब नहीं कमा पाए, तो आज ये तरीका आप सभी के लिए जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि आप सभी को पता है कि इस चैनल पे मैं न्यू लोगों को मतलब कुछ सिखाना चाहता हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि आप सभी लोग पैसे कमाओ घर बैठ के अपनी फैमिली के लिए, ताकि आपको कोई जॉब ना करनी पड़े। और बात करें क्रिप्टो करेंसी की, तो यहाँ तो पैसा भर भर में है, लेकिन कमाने वाले लोग बहुत कम है। तो इसीलिए आज एक न्यू स्ट्रेटजी आपको बताने वाला हूँ। वीडियो बनाने में थोड़ा टाइम लग गया क्योंकि यार मेरी पिछले काफ़ी टाइम से थोड़ा हेल्थ ठीक नहीं है, मेरा गला ख़राब हुआ था जिसकी वजह से बोलने में थोड़ी दिक्कत होती है, तो इसीलिए थोड़ा स्लो स्लो वीडियो अपलोड कर रहा हूं। और आप सभी के लिए मैंने अपना व्हाट्सएप का चैनल बना रखा है, 5000 सब्सक्राइबर हमारे वहां पे होने वाले हैं। वहां पे क्या करता हूं कि डेली के आपको फ्री सिग्नल देता हूं कि किस टाइम पे किस टोकन को बाय करना है, किस टोकन को सेल करना है, और लोग वहां पे पता नहीं कितना प्रॉफिट डेली बनाते हैं। और ये सारा काम मैं फ्री में वहाँ पे बताता हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप पैसे कमाओ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मेरे व्हाट्सएप ग्रुप का आपको चैनल का लिंक मिलेगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करके अभी से मेरे चैनल को ज्वाइन करो और डेली वहां पे जाके प्रॉफिट बनाओ। यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर देख भी सकते हो भाई, डेली 2 से 3 सिग्नल तो मैं फ्री में स्पॉट ट्रेडिंग के दे ही देता हूँ वहाँ पे, तो मज़े करोगे भाई। जैसे बहुत सारे लोग कमा रहे हैं, आप भी कमाओ। और बाकी जो डिटेल होती है वो यहाँ पे इसी चैनल के ऊपर आपको वीडियो बना के बताता हूँ, जो इंडिकेटर होते हैं या फिर कैसे टोकन को देखा जाता है, उसको डिटेल कौन सी ब्लॉकचेन के ऊपर है, वो सारी चीज़ें अपने इसी चैनल के ऊपर बताता हूँ। तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करो, क्योंकि आगे जो आने वाली वीडियोस है ना, इतनी आपके लिए भाई इतनी अच्छी वीडियो होंगी कि आप लोग भाई एक तरह से ट्रेडिंग से बहुत सारा पैसा कमाओगे। लेकिन अभी के लिए एक स्ट्रेटजी भाई मैं सोच रहा था कि यार लोगों को ऐसा क्या बताऊं जो उनको समझ आए कि यार डेली पैसा कमाना कितना आसान है। Because आजकल आप देखो ना, पैसे के बगैर आप कोई भी काम नहीं कर सकते। अगर आपको दूसरी कंट्री में जाना है घूमने के लिए, पैसा चाहिए। आपको गाड़ी लेनी है, पैसा चाहिए। आपको गाड़ी रेंट पे चाहिए कहीं किसी और सिटी में जाने के लिए, कोई काम है, पैसा चाहिए। आपको खाना खाना है, पैसा चाहिए। नाश्ते में पराठे खाने हैं, पैसा चाहिए। आपको किसी अच्छे से होटल में जाके खाना खाना है, पैसे चाहिए। आपको कपड़े खरीदने हैं, पैसा चाहिए। आपको जूता खरीदना है, पैसा चाहिए। मुझे बताओ ऐसा कौन सा काम है कि पैसे के बगैर हो जाता है। यहाँ तक कि आपको शादी करनी है, वहाँ पे भी पैसा चाहिए। यहाँ तक कि आप किसी के घर जाते हो, वहाँ पे भी पैसा चाहिए, क्योंकि अगर आपकी जेब में माल नहीं होगा तो कोई भी आपकी इज्जत नहीं करेगा, और इज्जत बहुत ही ज़रूरी है। तो इसीलिए पैसा कमाना सीखो, लेकिन पहले सीखो, पैसा कहीं पे भागेगा नहीं, जब आप सीख लोगे तो पैसा आपके पीछे भागेगा। मेरी बातों से कितने लोग एग्री करते हैं, हंड्रेड में से कितने नंबर दोगे कमेंट में लिखना, ताकि मुझे पता चले कि आप लोग कमाना चाहते हो और मैं डेली वीडियो अपलोड करूं। तो चलिए तो चलिए दोस्तों, इस टाइम पे मैं बाइनेंस के ऊपर आ चुका हूं और यहाँ पे धीरे धीरे बोलूँगा, आज मेरा गला बहुत ही ख़राब है। अब यहाँ पे कोई न्यू बंदा आता है दोस्तों, वो यहाँ पे चाहता है कि मैं 15 से 20 डॉलर डेली कमा लूँ, तो कैसे होगा? यहाँ पे टोकन आपको सबसे पहले जानना बहुत ज़रूरी है कि जिस टाइम पे आप पैसे कमाने आए हो तो किस टोकन को ख़रीदना है और वो टोकन किस ब्लॉकचेन को फॉलो करता है। लेकिन ये चीज़ें मैं पहले वाली दो वीडियो में बता चुका हूँ। वैसे मैं अपने जो मेरी कम्युनिटी है व्हाट्सएप भी, वहाँ पे भी वॉइस मैसेज करके डेली बताता रहता हूँ, तो वहाँ से भी आपको अच्छी खासी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। लेकिन फॉर एग्जांपल मैंने एक टोकन यहाँ पे सेलेक्ट किया है, उसका उसकी जो प्राइस है ना वन डॉलर है, पी एन यू टी, ठीक है, इसका नाम है। और यहाँ पे इसका लास्ट पंद्रह मिनट का मैं चार्ट देखूँ ना, ये जो स्ट्रेटजी है ना पंद्रह मिनट के चार्ट पे काम करेगी। वैसे एक घंटे का चार्ट भी होता है या चार घंटे का होता है, एक दिन का भी होता है। मैं यहाँ पे आपको देखो, अब यहाँ पे सीधी सी बात है, सबसे पहले आप लोगों को देखना है अपना पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो उसको बोलते हैं कि इस टाइम पे बाइनेंस के अंदर आपके कितने डॉलर पड़े हैं। मतलब किसी के पास हंड्रेड डॉलर हो सकते हैं, किसी के पास पाँच सौ डॉलर हो सकते हैं, किसी का पोर्टफोलियो एक हज़ार डॉलर का हो सकता है, किसी का पाँच हज़ार का, किसी का एक लाख डॉलर का, ठीक है। हर कैटेगरी के यहाँ पे लोग होते हैं। सबसे पहले आप लोगों को ये ट्रेडिंग का एक असूल है, spot trading का, आपको अपना पोर्टफोलियो देखना है। अब छोटी सी एग्जांपल लेते हैं, किसी बंदे के पास हंड्रेड डॉलर है, भाई साहब मेरे पास हंड्रेड डॉलर है, मैं चाहता हूं कि मैं यहां से पैसे कमाऊं, प्रॉफिट बनाऊं spot trading के अंदर, तो मैं क्या करूंगा? सबसे पहले मैं अपना पोर्टफोलियो यहां पे सेलेक्ट कर दिया, भाई हंड्रेड डॉलर है मेरे पास। अब मैं इसके बनाऊंगा फोर्थ हिस्से छोटे छोटे, पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, पच्चीस, या फिर ऐसा करूंगा थर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट, बाकी पीछे कितने बचे थर्टी परसेंट, ठीक है। तीन हिस्से भी आप बना सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, जो मार्केट होती है ना दोस्तों, मार्केट के अंदर एक बेसिक चीज़ होती है जो आपको फॉलो करनी पड़ती है। मैं धीरे धीरे बताता हूँ ताकि आपको समझ आए। अब ये जो टोकन है ना, ऐसा नहीं है कि मैंने इसको देखा और इसके अंदर पैसा लगा दिया, भाई मुझे प्रॉफिट हो जाएगा, धूम धड़क्के से पैसा नहीं लगाना होता। फॉर एग्जाम्पल मेरे सामने ये टोकन है, सबसे पहले मैं क्या देखूंगा, मुझे ये देखना पड़ेगा कि ये टोकन किस चेन को फॉलो करते हैं, मतलब किस ब्लॉकचेन का टोकन है। ये देखने के लिए हमें टोकन की इन्फो के अंदर आना होगा। यहाँ पे इन्फो के बटन पे मैं क्लिक करूंगा, उसके बाद मैं यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करूंगा तो यहाँ पे आप लोगों को ये चीज़ कंफर्म हो जाएगी कि ये जो मीम क्वीन है ना, नीचे आप देख सकते हो Is a meme coin on Solana, मतलब ये सोलाना की ब्लॉकचेन को फॉलो करता है। यहाँ पे ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। कुछ एआई के टोकन होते हैं, कुछ होते हैं भाई इथेरियम की ब्लॉकचेन के, कुछ होते हैं अलग अलग जो ब्लॉकचेन चलती हैं वहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए मैं सोलाना के अंदर आऊँगा। सबसे पहले तो एक नज़र मैं सोलाना पे डालूंगा कि यार इसकी क्या सिचुएशन है। सोलाना जो है ना यहाँ पे ऊपर जा रहे हैं कि नीचे। अब पिछले पंद्रह मिनट का चार्ट मैंने ओपन कर रखा है। यहाँ पे पंद्रह मिनट के जो कैंडल यहाँ पे बने हैं तो उसमें मुझे दिखाई दे रहा है कि सोलाना यहाँ पे पंप किया है उसने थोड़ा सा। अब क्रिप्टो करेंसी की जो लोग जानते हैं उसको पता होगा कि यार एकदम से कभी भी क्रिप्टो जो है ना ऊपर नहीं जाता, पहले ऊपर जाता है फिर थोड़ा नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है, फिर थोड़ा नीचे आता है, फिर ऊपर निकल जाता है, फिर उतना नीचे आता है। तो सोलाना मैं देख रहा हूँ कि तीन से चार कैंडल इसने बनाए ग्रीन, मतलब ये ऊपर निकल गया। अब यहाँ पे चांसेस क्या लग रहे हैं कि सोलाना थोड़ा सा यहाँ पे नीचे गिरने वाला है, क्योंकि यहाँ पे कैंडल भी बन रहा है एक और। अब यहाँ पे ग्रीन कैंडल हल्का हल्का बन रहा है, आपको नजर आ रहा होगा। ये ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी आ सकता है। अगर ये सोलाना यहाँ से ऊपर जाता है तो इसकी ब्लॉकचेन का जो छोटा टोकन मैंने देखा था जिसके अंदर मैं प्रॉफिट बना रहा था, तो सोलाना अगर ऊपर जाएगा तो ये टोकन भी ऊपर चला जाएगा, क्योंकि सोलाना को ये फॉलो करता है, सोलाना की ब्लॉकचेन का है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है एक ट्रेडर के लिए। आप लॉन्ग टर्म काम करना चाहते हो तो ये चीज़ें आपको समझना बहुत ही ज़रूरी है और ये रियल चीज़ें हैं। मैं आपको यही सिखाना चाहता हूँ ताकि आपको मछली पकड़ने का तरीका आ जाए और सारी ज़िंदगी आप मछली पकड़ते रहो। ऐसा नहीं कि किसी को बोलो कि यार मेरा मछली खाने का मन है, मुझे एक बार मछली खिला दो, फिर वो बंदा चला जाए तो फिर क्या करोगे। मछली पकड़ना आ जाएगी तो फिर तो सारी ज़िंदगी आप पकड़ते रहोगे। तो ये चीज़ सीखो। अच्छा, उसके बाद यार मैं देखूंगा अगर तो सोलाना यहाँ से थोड़ा सा भी बाउंस बैक करता है, नीचे आता है जैसा कि नज़र आ रहा है, कैंडल यहाँ पे बन रहे हैं, तो फिर क्या होगा, ये जो टोकन मैं देख रहा हूँ ना छोटा, ये भी यहाँ पे नीचे गिरेगा। तो ये क्रिटी सिचुएशन होती है, सबसे पहले इसको एनालाइज करना होता है। जैसे ही आपको ये कंफर्म हो जाए कि जिस छोटे टोकन को मैंने सेलेक्ट किया है वो किस ब्लॉकचेन के ऊपर है और उस ब्लॉकचेन का बड़ा टोकन मतलब सोलाना जैसे आपको दिखाया कि वो ऊपर जाने वाला है या फिर नीचे, तो फिर आप थोड़ा वेट करो। एक बार मैं देखो, जैसे मैं यहाँ पे सोलाना के अंदर आता हूँ तो यार ये कैंडल बना रहा है, ऐसा लगता है कि सोलाना थोड़ा नीचे आने वाला है, तो फिर मैं थोड़ा वेट करूँगा। अब जैसे ही सोलाना यहाँ पे ग्रीन कैंडल थोड़ा थोड़ा बनाना शुरू कर दे ऊपर की साइड, यहाँ पे नीचे डिप दे के, तो फिर आपने क्या करना है, इस छोटे टोकन में आके इसको खरीद लेना है, क्योंकि अगर सोलाना ऊपर जाएगा, एक दो परसेंट भी ऊपर जाएगा तो ये यहाँ से चला जाएगा ऊपर। तो फिर आपको स्टार्टिंग में जो बात बताई थी कि आपका जितना भी पोर्टफोलियो उसके तीन या चार हिस्से बना लो, फॉर एग्जांपल मेरे पास हंड्रेड डॉलर है तो तीस डॉलर के मैं ये खरीद लूँगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे छोटे टोकन वन डॉलर क्योंकि इसकी प्राइस है, अलग चीज़ अलग पोर्टफोलियो अलग टोकन पे डिपेंड करता है। कोई टोकन भाई पाँच डॉलर का होता है, कोई छः डॉलर का होता है, कोई दस डॉलर का, कोई बीस डॉलर का, कोई दो सौ डॉलर का, जैसे सोलाना है। तो ये चीज़ें उस टाइम पे आपको देखनी होती हैं। अब यहाँ पे देखिए सोलाना थोड़ा सा ऊपर मूवमेंट कर रहा है तो ये टोकन भी ऊपर की तरफ जा रहा है। पहले सोलाना नीचे गिर रहा था, अब थोड़ा सा ऐसे अप हुआ, ठीक है। लेकिन ये टोकन भी उसी तरीके से यहाँ पे मूवमेंट कर रहा है, ऊपर नीचे सोलाना को फॉलो कर रहा है। मैं ये सोलाना की आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। इसी तरीके से जितने भी टोकन है वो किसी ना किसी भाई ब्लॉकचेन को फॉलो करते हैं। इथेरियम हो गया, बीटीसी हो गया, कुछ मतलब जितने भी ब्लॉकचेन है। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि दिन में ज़रूर सोलाना तीन से बार चार बार जो है ना ऊपर नीचे आता है। अब यहाँ पे लास्ट पंद्रह मिनट के कैंडल देखें ना, तो पहले इसने यहाँ पे क्रैश किया भाई, ये देखो कितना बड़ा रेड कैंडल यहाँ पे इसने बनाया था। उसके बाद यहाँ से थोड़ा ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद फिर स्लोली स्लोली करके ये ऊपर ग्रीन कैंडल बनाता गया। कहने का मतलब ये है कि 15 मिनट के कैंडल में आप देखो तो आपको ज़रूर मौका मिलता है दिन में दो से तीन बार स्कैल्पिंग करने का। अब ये सोलाना को मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देखो थोड़ा थोड़ा ऊपर जाने की ट्राई कर रहे हैं ना इस दायरे में। देखो दोस्तों अब यहाँ से पंप किया। अब मैं आपको छोटे मीम कोइन के अंदर लेके चलता हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊँ, लाइव आपको दिखा रहा हूँ, तो ये ये देखो दोस्तों, ये भी इसने ग्रीन कैंडल यहाँ पे बना दिया, धीरे धीरे करके ऊपर जा रहा है। और जैसे ही सोलाना दो से तीन परसेंट यहाँ पे ऊपर मूव होगा तो वो छोटा टोकन एकदम से पंप करके ऊपर निकल जाएगा, क्योंकि सोलाना की ब्लॉकचेन है यहाँ पे। तो आप लोगों को डेली बस ये देखना है कि दो से तीन टोकन आप ढूंढो जो फेवरेट हो आपके। वो तो मैं अपने व्हाट्सएप चैनल पे भी बता देता हूँ कि मेरे फेवरेट कौन से टोकन हैं जिनमें मैं डेली ट्रेड करता हूँ, तो उसको जाके अभी ज्वाइन करो, बहुत फ़ायदा होगा। टोकन आपने सेलेक्ट कर दिए दो से तीन। अब यहाँ पे डेली आप आते हो तो यहाँ पे आपको टोकन को देखना होगा कि यार पिछले पंद्रह मिनट में दो घंटे में इसकी क्या मूवमेंट थी, ऊपर गया कि नीचे गया। अब देखो दिन में एक मौका ज़रूर आता है कि टोकन एक रेड कैंडल बनाता है बड़ा सा, ज़रूर मूवमेंट उसकी होती है। तो उस मूवमेंट को आपको देखना है जब आपके सामने एक बड़ा कैंडल या बन जाए एकदम से, वो भी कभी-कभी सिचुएशन होती है, या फिर छोटे-छोटे तीन से चार कैंडल ऐसे बना देता है कोई भी टोकन, तो जो नीचे वाला उनका होता है ना बॉटम, वहाँ पे आप लोगों ने थर्टी परसेंट या फिर मतलब आपके पोर्टफोलियो के हिसाब से ट्वेंटी परसेंट तीस परसेंट आप लोग उसको खरीद लो। और ये बीस परसेंट तीस परसेंट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप खरीदो, ज़रूरी नहीं कि टोकन ऊपर जाएगा, मार्केट और भी क्रैश हो सकती है, नीचे भी आ सकता है टोकन। तो बैकअप में आपके पैसे पड़े हो, अगर नीचे आता है तो दोबारा आप उसको खरीदो ताकि जब ऊपर जाए तो आपको डबल ट्रिपल यहाँ पे प्रॉफिट हो। तो ये यहाँ पे स्ट्रेटजी काम करती है। अगर आप ट्रेडिंग को सीखना चाहते हो तो मेरा कहना मानो, डेली यहाँ पे एक टोकन को देखो कि दिन में पहले देखो एक दिन, दो दिन देखो, दिन में कितनी बार वो रेड कैंडल बनाता है, दिन में कितनी बार ऊपर जाता है। और आप देखोगे, जब गौर से देखोगे ना, दो से तीन बार आपको ऐसी सिचुएशन मिलेगी कि एकदम से रेड कैंडल नीचे आता है, दोबारा भाई ऊपर निकल जाता है। तो वही स्कैल्पिंग होती है पंद्रह मिनट की। उसमें आप लोग टोकन ऐसे एकदम गिरता है नीचे एकदम से, वहाँ पे आप उसको पकड़ लो, खरीद लो और दोबारा ऊपर करके थोड़ा सा जाता है, पंद्रह परसेंट ऊपर चला जाए, बीस परसेंट चला जाए, पाँच परसेंट, तो आपने उसको तुरंत सेल कर देना है। आपके पाँच से दस डॉलर बन जाएंगे। ज़्यादा बड़ी इन्वेस्टमेंट होगी तो फिर भाई ज़्यादा बड़े पैसे बनेंगे, दो सौ तीन सौ डॉलर, समझ रहे हो। ये बड़े लोग समझ पाएंगे जिनका पोर्टफोलियो ज़्यादा है। लेकिन मैं आपको कभी भी रिकमेंड नहीं करूँगा कि अगर आप न्यू हो तो आप हाई लेवल पे लगाओ, अभी सीखो, छोटे-छोटे लगाओ ताकि आपको आइडिया हो। फिर यहाँ पे पैसे की कमी तो है नहीं, ना ये ट्रेडिंग भाग रही है, ना मैं, ना आप, ना ये मार्केट। तो सीखो। अभी मुझसे बोला नहीं जा रहा, बहुत सारी चीज़ें अभी भी बताना चाहता हूँ लेकिन गला ख़राब है, क्या करूँ। अभी के लिए ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं इनके ऊपर इम्प्लीमेंट करो और मेरी कम्युनिटी का हिस्सा बनो। लिंक आपको मेरे व्हाट्सएप चैनल का मिल जाएगा, वहाँ पे मैं आपको डिटेल के साथ बताता रहता हूँ। और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो। अगले एक से दो दिनों में एक और बड़ी इंडिकेटर के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, जहां पे वो इंडिकेटर आपको खुद बताएगा कि इस टाइम पे इस टोकन को खरीदो और इस टाइम पे सेल करो। अभी के लिए इतना ही, अगली वीडियो में मिलते हैं जल्दी।